আৰু সন্ত্ৰাসবাদীক পুনৰ সকীয়নি প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ। জোৱানক আক্ৰমণৰ ঘটনাত পাকিস্তানে উচিত মূল্য দিব লাগিব বুলি আজি মহাৰাষ্ট্ৰৰ এক জনসভাত মন্তব্য কৰে প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদীয়ে। আমি জনাই যাম, এই মুহূৰ্তত দেখুৱাইছো এয়া কি ধৰণে হুংকাৰ দিছে প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে।
पुलवामा में जो कुछ भी हुआ उसको लेकर, आतंकवादियों के उस कृत्य को लेकर आपके आक्रोश को मैं समझ सक रहा हूं। जिन परिवारों ने अपने लाल को खोया है, उनकी पीड़ा मैं भली भांति अनुभव कर सकता हूं। हम सभी की संवेदनाएं उनके साथ हैं। भाई और बहनों, मैंने कल भी कहा है और आज भी दोहरा रहा हूं, इन शहीदों का बलिदान व्यर्थ नहीं जाएगा। आतंक के सरपरस्तों ने जो गुनाह किया है, वो चाहे जितना छिपने की कोशिश करें, उन्हें सजा जरूर दी जाएगी। अपने सुरक्षा बलों के पराक्रम पर गर्व भी करते हैं, भरोसा भी करते हैं। सैनिकों में और विशेषकर सीआरपीएफ में जो गुस्सा है, वो भी देश समझ रहा है और इसलिए सुरक्षा बलों को खुली छूट दे दी गई है। एक ऐसा देश जो भारत के बंटवारे के बाद अस्तित्व में आया, जिसके यहां आतंकवाद को पनाह दी जाती है, जो आज दिवालिया होने की कगार पर खड़ा है, वो आतंक का दूसरा नाम बन चुका है। मैं देश को फिर भरोसा दिलाता हूं, धैर्य रख ले, अपने जवानों पर भरोसा रखिए। पुलवामा के गुनहगारों को सजा कैसे दी जाएगी, कहां दी जाएगी, कब दी जाएगी, कौन देगा, किस प्रकार की सजा देगा, ये सब ये हमारे जवान तय करेंगे।
আৰু এইদৰে সন্ত্ৰাসবাদীক সকীয়নি দিলে প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে। মহাৰাষ্ট্ৰৰ এখন জনসভাত এইদৰে সকীয়নি প্ৰদান কৰিলে, হুংকাৰ দিলে। পাকিস্তানে ইয়াৰ উচিত মূল্য দিবই লাগিব, এনেধৰণে কিছু হুংকাৰ দিয়া দেখিবলৈ পোৱা গৈছে। লগতে বহুকেইটা কথা উল্লেখ কৰিছে প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে। মহাৰাষ্ট্ৰৰ জনসভাৰ পৰা এইদৰে হুংকাৰ দিলে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে।